प्यारे दिल्ली वासियों, आपको सशक्त नमन। आज 28 बारह तेईस को हम आपसे साझा करना चाहेंगे कि आपने देखा दिल्ली के अंदर GRAP-3 लगा है और तोड़ फोड़ और निर्माण की गतिविधियों के ऊपर रोक लगा दी गई है। मैं सीधी सीधी बात के ऊपर आता हूँ। आज़ादी से पहले से लेकर अब तक जो लगभग पचहत्तर साल से हम I P C अठारह सौ साठ और जैसे कानूनों को को झेलते आ रहे हैं। आज़ादी से पहले आपने बहुत बार देखा कि अंग्रेज़ों के लिए और ताकतवर लोगों के लिए वही कानून की परिभाषा बड़ी नरम होती है और आम जनता और क्रांतिकारी और देशवासी, भारतवासियों के लिए बड़ा कठोर ये कानून रहता था, क्योंकि इसके इम्प्लीमेंटेशन और उसका सोच और आचरण के अंदर बहुत फ़र्क होता था। इम्प्लीमेंटेशन करते वक्त ताकतवर के लिए नरमी बरती जाती थी, कमज़ोर आदमी के लिए, भारतवासियों के लिए इसमें बहुत ज़्यादा सख्ती बरती जाती थी, बहुत ज़्यादा इसके अंदर द्वेष की भावना नजर आती थी। आज भी वही चीज़ चल रही है। अब जो GRAP-3 लगा है, अब आप देखो कि सरकारी तंत्र के जितने लोग हैं, राजनीतिक तंत्र के लोग हैं, जो लैंड माफिया हैं, उनकी सभी तरह की कंस्ट्रक्शन चल रही हैं, उन्हें कहीं कोई उनका काम नहीं रुका हुआ, ना कोई उनको रोक पा रहा किसी भी तरीके से, चाहे वहाँ पीडब्ल्यूडी कैमरे लगे हों, चाहे सरकारी कैमरे लगे हों, वो काम चल रहा है। लेकिन सवाल उठता है उन लाखों मजदूरों का जो आज बिहार से, झारखंड से, यूपी से, हरियाणा से, आसपास के शहरों से आके दिल्ली के अंदर, यहाँ ठंड के अंदर, जहाँ लोग कंबलों के अंदर, रजाइयों के अंदर बैठे हैं, काम कर रहे हैं, आज उनके बच्चे पानी के लिए, रोटी के लिए, दूध के लिए, चाय के लिए तरस रहे हैं। पढ़ना लिखना तो इन बच्चों के लिए संभव ही नहीं होता, क्योंकि बिल्डिंग में काम कर रहे हैं, दिहाड़ी मजदूर हैं ये लोग। अब जो गवर्नमेंट ऐसे काम करती है, आपको पता है नवंबर में भी दो ग्यारह से अट्ठाईस ग्यारह तक भी रोक लगी और अभी जो दोबारा रोक लगी है इसके अंदर। अब आप ये देखो कि ये दिहाड़ी मजदूर है, इनको कौन खाने को देगा? ये किराए के ऊपर रह रहे हैं, तीन तीन चार चार हज़ार के कमरे लेके, जहाँ की हालत बहुत दयनीय स्थिति है। मच्छरों के अंदर ये लोग सोते हैं। सोचना चाहिए उन लोगों को जो इस तरह का रोक लगाते हैं कि आखिर इन लोगों का, इनका जीवन यापन और इनका भविष्य क्या होगा। देश का एक अहम ये हिस्सा है, अस्सी परसेंट प्रणाली के अंदर अस्सी परसेंट आबादी का ये हिस्सा है जो लोग ना तो पढ़ पाते, ना लिख पाते, ना डॉक्टर बन पाते, ना इंजीनियर बन पाते। ऐसे लोगों के लिए और ऐसी रोजी रोटी के लिए और इन लोगों के बारे में सरकार सोचे। यही हाथ जोड़ के सरकार के उन प्रतिनिधियों से है, दिल्ली सरकार से, जो दिल्ली की मेयर हैं या एलजी साहब हैं, ये जिनके भी तहत ये सब आता है रोक लगाना और हटाना, वो ज़रूर कुछ इसके ऊपर गाइडलाइन करें कि अगर ऐसा कोई रोक लगाते हैं तो सरकार इनको निःशुल्क रसोइयाँ ऐसी डेवलप करें जहाँ इनको कम से कम खाना मिले, रेन बसेरे मिले। आज ये लोग ठंड के ऊपर ज़मीनों पर सोने को मजबूर हैं और जब हॉस्पिटल में जाते हैं तो अभी चल ही रहा है कि दिल्ली सरकार के अंदर नकली दवाइयाँ और कम क्षमता वाली दवाइयों का इलाज इन्हीं सरकारी हॉस्पिटलों में जब ये पूरे दिन लाइन लग के रहते हैं, इनकी हालत सोचो कि क्या है। ना इनके पास पहनने के कपड़े हैं, ना इनके पास दवाइयाँ हैं, ना कोरोना से बचने का कोई साधन है, ना खाने को अन्न है, ना पहनने को कपड़े हैं, ना सर पे ढकने के लिए छत है।
इस जगह की व्यवस्था के अंदर दिल्ली जो भारत की राजधानी है, वहाँ का ये हाल है। तो मैं चाहूँगा कि सभी लोग इसको सोचें, जितने जनप्रतिनिधि हैं, पार्षद, एमएलए, एमपी, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री कार्यालय, सभी लोग इस विषय में सोचें और इन लाखों लोगों की जो देश की लाइफलाइन है, मजदूर, उनके बारे में सोचें। मैं आज का टाइटल भी दूंगा कि जीवन रेखा एक मजदूर की GRAP-3 के अंदर। जय हिंद, जय भारत, जस्टिस क्रांति जिंदाबाद।